हरिद्वार जिले में वैक्सिनेशन अभियान ने फिर गती पकड़ ली है यहां लोगों को वैक्सिन लगाने के लिए टीका करण केंदर 24 घंटे संचालित हो रहे हैं हरिद्वार उन जिलों में शामिल है जो वैक्सिनेशन के मामले में प्रदेश में काफी आगे है सभी वर्गों के लोग वैक्सिनेशन करवाने को आगया रहे हैं अधिकारियों का कहना है कि जिले में वैक्सिन की सप्लाई ठीक हो गई है और वैक्सिनेशन को लगातार बढ़ाने पर जोड़ दिया जा रहा है अभी वैक्सिनेशन की सप्लाई को लेकर थोड़ी सी दिक्कत है अभी तक केवल को भी शील चल लई थी अब को वैक्सीन की भी सप्लाई आनी शुरू होई है अभी यह रिवू करने पर पाया कि अभी हमारा जो डबल वैक्सिनेशन है जिसमें हम कहते हैं कि वैक्ति फुली प केम्प लगाए जाएं यह संभव होगा जब हमको वैक्सीन मिले तो इसके लिए मैंने सीमो साब से काया है कि किसके से थारटी से हमको बात करनी है क्या करना है मुझे आउगत कराएं मैं आशक्ता पड़ीगी तो माननी स्वास्त मंत्री से माननी मुख सच्यू महुद ऐसे और स्वास्त सचो Pop companies से भी हरत्रोंगा कि वैक्सिनीशन का कारि किसी की तरह से हम चाहते हैं कि दिसंबर तक मारा वैक्सिनीशन पूरा हो जाए कि मैं अरे पूरे हरिद्वार जीले में चुछ बिकत आरही थी जैसे कुछ कम्यूटि के दिवरा वेक्सिन नहीं लगाए जा रहे है और हमको जो supply वहां से हो रहे है जितने डोज का उसका maximum हम यूज कर रहे है और अभी supply भी काफी बढ़ा है हमारा जो लगभग लगभग 20,000 पर डे का आ रहे हैं कभी 50 भी आ जा रहे हैं कभी कभी हो रहा है कि नहीं पहुँच पारे हैं जिस कारण से रोज डेली-डेली का हम वेक्सीन एवलेबुल सबको नहीं करा पारे हर सेंटर पर लेकिन अभी हमारा रफ्तार काफी जादे हुआ है वहीं टीका करेंट केंद्रों पर पहुँच रहे लोगों का कहना है कि प्रतेक व्यक्ति को वैक्सीन अवर्श लगवानी चाहिए इससे कुरोना महामारी के संक्रमन को रूखा जा सकता है कि सब लोग अपने फेले से प्यार करते हैं तो अपने लिए लगवाईए आप लोग उनका सब सारा है तो आपको वैक्सीन करवाना चाहिए आप परोना से लड़ाई के लिए वैक्सीन बहुत ज़रूरी है